Hello everyone, welcome to my YouTube channel Exam Hunt. Exam Hunt के इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत कर रही हूँ। गाइज, आज का ये जो हमारा वीडियो है ये चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी पर बना है। आज हम इस सेशन में चाइल्ड डेवलपमेंट के एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कोहलर के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को डिस्कस करेंगे। और मैं तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी कि आपको कोहलर से जो इनका सूझ का सिद्धांत है या जो कोहलर का अंतर्दृष्टि का सिद्धांत है उनसे रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट बातें आपको मैं बताऊं, ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप गलत करके मत आओ, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ क्वेश्चन करो, देखते ही लगे कि अरे ये तो मैंने पढ़ रखा है। फिर भी अगर कहीं डाउट हो, कहीं कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर चलते हैं, देखते हैं, डिस्कस करते हैं आपके साथ कोहलर के सूझ के सिद्धांत या फिर अंतर्दृष्टि के सिद्धांत से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें। तो देखिए, सबसे पहली बात क्या आती है कि कोहलर का चाहे अंतर्दृष्टि का सिद्धांत लिख के दे, चाहे सूझ का सिद्धांत लिख के दे, चाहे गेस्टाल्टवादी का सिद्धांत दे, कुछ भी नाम लिख दे देगा तो हैरान मत हो जाइएगा, ये सारे एक ही तो नाम है, कुछ भी करेगा। अब जब भी कभी भी आपसे पूछे कि कोहलर के अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, या फिर सूझ के सिद्धांत के प्रतिपादक, या फिर गेस्टाल्टवादी सिद्धांत के प्रतिपादक, तो बेटा कभी गलती से कोहलर पे मत लगाइएगा, क्योंकि कोहलर जो थे वो प्रतिपादक नहीं थे। याद रखिएगा, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोग बहुत गलतियां करते हो इसमें। प्रतिपादक जब पूछा जाएगा तो किसका नाम बताओगे? मैक्स वर्थीमर इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। हाँ, लेकिन जब आपसे क्या पूछा जाएगा कि भाई सूझ के सिद्धांत के प्रयोगकर्ता कौन है, जब क्या लिखा रहेगा ऑप्शन में, प्रयोगकर्ता लिखा रहेगा, तब आप क्या बताओगे, किसका नाम बताओगे? कोहलर का नाम बताओ। क्या नाम था पूरा अगर कोहलर का अगर कभी लिख के दे दे तो उल्फंग, उल्फगंग कोहलर। क्या नाम था? उल्फगंग कोहलर इनका पूरा नाम था, ठीक है, यही प्रयोग करता थे। और किस पर इन्होंने प्रयोग किया था? तो चिंपैंजी, बनमानुस जिसको आप कहते हो, और उसका नाम क्या था जिस पर इन्होंने प्रयोग किया था? तो सुल्तान पर प्रयोग किया था। डन। और जब क्या क्वेश्चन पूछे कि सूझ के सिद्धांत के सहयोगकर्ता कौन थे, किसने सहयोग किया था, तो नाम किसका बताओगे? कोफा ने क्या किया था? सहयोग किया था। पॉइंट्स क्लियर हो गया ना? डन। अब देखिए, जब आपसे पूछा जाएगा कि इस सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया गया था, सूझ के सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया गया था, तो 1912 में इस सिद्धांत का क्या किया गया था? प्रतिपादन किया गया था। और ये सिद्धांत प्रसिद्ध कब हुआ था? तो 1920 में सूझ का जो सिद्धांत था वो प्रसिद्ध हुआ था। यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया ना? अब देखिए, एक चीज आपसे बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि भाई ये जो गेस्टाल्ट शब्द है, ठीक, गेस्टाल्ट जो है ये कहाँ का शब्द है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गेस्टाल्टवाद जर्मन भाषा का एक शब्द होता है जिसका अर्थ क्या होता है कि पूर्णाकारवाद, मतलब किसी आकृति को पूर्णतः या फिर सम-, समग्रता के रूप में उसका हल निकालना। ठीक है, यही होता है आपका जो है, अ, क्या कहते हैं पूर्णतया, या फिर तो अगर कभी भी आपको पूर्णतया या फिर समग्रता शब्द अगर कभी भी क्वेश्चन में किसी प्रयोग किया जाए और आपको अगर क्या हो जाए, नाम दिया रहे किसका, गेस्टाल्टवाद का, तो आप तुरंत बता दीजिएगा वो ऑप्शन आपका सही है। डन सभी का। अब देखिए, अब मैं आपको थोड़ा सा इस सिद्धांत के बारे में बताती हूँ कि इसमें क्या हुआ था, कैसे प्रयोग किया था। तो बात हो, थी जो है 1913 में, 1912 में ये सिद्धांत आया, 1913 की बात थी कि जो है एक बार कोहलर जो थे वो मानव शास्त्रीय अध्ययन के लिए कैनारी द्वीप में स्थित टेनरिफ उनको भेजा गया था। ठीक है, और जब वो टेनरिफ पहुंचते हैं तो वहाँ पे बनमानुषों पर, क्योंकि द्वितीय युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो वहाँ पे उस टाइम बनमानुष बहुत ज़्यादा थे, तो उन्होंने बनमानुषों पर क्या किया था, प्रयोग किया था। ठीक है, और उन्होंने क्या किया था, छह भूखे बनमानुष को एक लकड़ी के कटघरे में रखकर उन्होंने प्रयोग प्रारंभ किया। तो उसमें से उन्होंने देखा कि एक बनमानुष जो था वो बहुत बुद्धिमान था, और उसका नाम क्या था, जो बुद्धिमान बनमानुष था उसका नाम कोहलर ने रखा सुल्तान। अब उसके बाद उन्होंने कि सुल्तान को रखा और सुल्तान पर अधिगम के लिए उन्होंने दो प्रकार के प्रयोग किए। एक कौन सा प्रयोग किया था, छड़ी के रूप में उसके सामने समस्या रखी, और दूसरा कौन सा प्रयोग किया था, बॉक्स वाला समस्या किया, प्रयोग किया था। आप लोगों ने पढ़ा ही होगा इसके बारे में, बस मैं थोड़ा सा कहानी आपको बताती हूँ। जैसे इन्होंने क्या किया था, जो छड़ी वाली समस्या थी उसमें उन्होंने क्या किया कि जो सुल्तान था उसको एक कटघरे में बंद करके उसके आसपास जो है इन्होंने नुकीली छड़ी रख दी थी। ठीक है, और कटघरे के बाहर इन्होंने केला का खूब बड़ा सा भाई, अ, केला रख दिया था, जो उसका पूरा मतलब केला पूरा उठा के उन्होंने ही रख दिया था। अब उसके बाद जब देखा कि भाई अब उसको भूख लगी सुल्तान को, अब सुल्तान को जब भूख लगी तो उसको भाई केला चाहिए होगा, तो वो हाथ फैलाया लेकिन केला उसको नहीं मिला। ठीक है, फिर उसने पहला हाथ फैलाया, पैर फैलाया, सब साम दाम दंड भेद तरीके अपनाए, लेकिन फिर उसके दिमाग में थोड़ी देर बाद उसने उसके छड़ी पर उसकी निगाह पड़ती है, देखता है कि अरे ये तो छड़ी है, उसने छड़ी उठाया, उसके सहारे से केले को खींच लिया। तो केला जब वो मतलब उसको आ, क्या हुआ, जब उसको छड़ी को उठाकर केला को खींचा, उसको प्राप्त किया और उसको क्या हो गया, जो है संतुष्ट हो गया। फिर उसके पश्चात कोहलर ने कटघरे में दो छड़ियां रखी और एक दूसरे से जो फिट होकर लंबी हो जाती थी। फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया, थोड़ी सी अधिक दूरी पर फिर से केले को रख दिया और उसके बाद उन्होंने देखा कि वो क्या किया, जो सुल्तान था उसने क्या किया कि बस छड़ी उठाया और फिर देखता उस छड़ी से पाने की कोशिश की तो वो नहीं पा पा रहा था क्योंकि भाई थोड़ा सा दूर केला हो गया था। फिर उसने दूसरी छड़ी उठाई और दोनों को क्या कर दिया, जोड़ दिया और फिर केले को प्राप्त कर लिया। तो इसमें उसको अब उनको ये पता चला कि अब उसको पता चल गया कि कैसे हमें इसका समाधान निकालना है। फिर इन्होंने दूसरा प्रयोग किया। दूसरा प्रयोग इन्होंने क्या किया था कि बॉक्स वाला किया था। बॉक्स क्या किया था कि जो है कटघरे के छत पर इन्होंने केले के गुच्छे को लटका दिया और नीचे क्या रख दिया, एक दो तीन बॉक्स को इधर उधर क्या कर दिया, जो है फैला दिया, ठीक है। अब जो है जब उसको फिर से भूख लगी, अब फिर से उसने केले को देखा, अब वो केले को पाना चाहता था तो उसने कूदा फांदा लेकिन उसको केला नहीं मिला, ठीक है। फिर वो थक हार कर उसी डिब्बे पे बैठ गया। तो उसको लगा यार क्यों ना इसी बॉक्स पे खड़े होके केले को जो है पा लिया जाए, लेकिन केला ऊंचाई पर था, वो बॉक्स पे खड़ा तो हुआ लेकिन केला ऊंचाई पर था, नहीं मिला। फिर वो इधर उधर देखता है, फिर उसको दूसरा बॉक्स दिखाई देता है, कहता है लाओ इसके ऊपर बॉक्स रखते हैं। फिर उसने उसके ऊपर बॉक्स रखा और ऐसे करके उसने केले को प्राप्त कर लिया। जब उसने ये काम किया तो फिर इसी बात पर कोहलर ने क्या कहा, कोहलर ने इस प्रयोग से निष्कर्ष निकाला कि किसी समस्या को हम जितनी जल्दी समझ लेते हैं उतनी जल्दी हम उसका समाधान कर सकते हैं। जितनी जल्दी में सुल्तान ने उस समस्या को समझ लिया कि भाई केला जो बाहर रखा है उसको छड़ी से लेना है और जो केला ऊपर रखा है उसको बॉक्स पे खड़े होकर प्राप्त करना है, वो उतनी जल्दी उसको प्राप्त कर लिया, ठीक है। जैसे आपके ही सामने जैसे ही आपको पता चलता है कि ओहो अच्छा ये प्रॉब्लम है, तुरंत आप उसको, तुरंत आप उसका समाधान निकाल लेते हो। लेकिन जब तक आपको प्रॉब्लम नहीं पता चलती है तब तक आप कैसे समाधान निकाल सकते हो। तो वही बात इन्होंने कहा था। और गेस्टाल्टवादियों के अनुसार क्या था, सीखना जो होता है वो प्रयास एवं त्रुटि ना होकर सूझ के द्वारा होता है। जैसे थॉर्नडाइक ने क्या कहा था, सीखना उन्होंने प्रयास एवं त्रुटि के आधार पर माना था, लेकिन जो गेस्टाल्टवादी थे वो कहते हैं कि जो है सीखना जो होता है वो प्रयास एवं त्रुटि ना होकर किस पर आधारित होता है, हमारे सूझ पर क्या होता है, आधारित होता है। तो यहाँ तक सभी को समझ में आया, किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो आप प्लीज़ पूछ लीजिएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कि आपको समझ में आया कि नहीं आया, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और अगर वीडियो पसंद ना आए तो डिसलाइक भी ज़रूर करना, लेकिन कमेंट में ये भी बता देना कि मैम ये चीज़ हमें नहीं पसंद आया, ताकि मैं उसको सुधार कर सकूँ ना। और देखो अब आते हैं नेक्स्ट पे, शैक्षिक महत्व क्या था। तो यहाँ पे देखो, समस्या का पूर्ण रूप से प्रस्तुतिकरण पहला शैक्षिक महत्व था, मतलब शैक्षिक महत्व शिक्षा में इसका क्या महत्व, कैसे महत्व हुआ। तो जब आप समस्या को पूर्ण रूप से प्रस्तुत करते हो तभी तो उसका हल निकाल सकोगे। अब भाई अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आप हमसे आधी अधूरी प्रॉब्लम बताओगे तो हम कैसे उसका सोल्यूशन निकाल पाएंगे। जब आप पूरी प्रॉब्लम हमसे बताओगे कि मैम ये प्रॉब्लम है ऐसे ऐसे, अब बताइए क्या करें, तभी तो हम आपकी समस्या का हल कर पाएंगे। तत्पर होना, भाई जब आप कोई समस्या आ जाती है, आपको समस्या के बारे में पता चल जाता है तो उसको, उसको उसके निवारण के लिए आपका दिमाग आप तत्पर रहते हो कि क्या करें, कैसे करें। रचनात्मक कार्यों के लिए इसे उपयोगी माना जाता है। भाई सूझ है तो रचनात्मक कार्य तो होंगे ही होंगे। और कला, संगीत, साहित्य के लिए इस नियम को उपयोगी माना था। किसने कहा था कि ये जो सूझ का सिद्धांत है ये कला, सा, संगीत, साहित्य के लिए उपयोगी है? तो क्रो एंड क्रो ने माना था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। लक्ष्य प्राप्ति में इसको सहायक बताया था। किसने बताया था? ड्रेवर ने इस सिद्धांत को लक्ष्य प्राप्ति में सहायक बताया था। और ये क्या है? स्वयं खोज कर सीखना। मतलब हम इसके द्वारा क्या करते हैं भाई, स्वयं कुछ ना कुछ खोज करके नई नई चीज़ों को क्या करते हैं, सीखते हैं। तो ये था आपके जो है सूझ के सिद्धांत से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, मैंने अपनी तरफ से हर बात बताने की पूरी कोशिश की है। फिर भी अगर डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है तो आप प्लीज़ पूछ लीजिएगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात वही, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना और ज़्यादा से ज़्यादा बेटा इसको अपने दोस्तों के साथ खूब शेयर करो, ताकि जो है मतलब मैं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे की हेल्प कर पाऊँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और डिस्कस करेंगे आपके साथ बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें। Thank you so much, best of luck.